महाराष्ट्र प्रदेश युवक कांग्रेस द्वारा आज शहर के संविधान चौक पर बढ़ती महंगाई, जासूसी प्रकरण, भ्रष्टाचार के खिलाफ हल्ला बोल आंदोलन किया गया। लेकिन कांग्रेसी नेता जनता की समस्याओं को हल करने और केंद्र सरकार का विरोध करने में यह भूल बैठे कि यह दौर कोरोना महामारी का है और राजनीतिक, धार्मिक और सांस्कृतिक ऐसे सभी सार्वजनिक कार्यक्रमों पर राज्य सरकार द्वारा बंदी लगाई गई है। ऐसा होते हुए भी सत्ता पक्ष के ही और सरकार में जिम्मेदार पदों पर मंत्री होते हुए भी वे इस आंदोलन में शामिल हुए। यही नहीं, उन्होंने मंच पर भाषण भी दिया। तो क्या ये कोविड 19 के नियमों का उल्लंघन नहीं हुआ? क्या इन लोगों पर कोई कार्रवाई होगी या ये सभी नियम आम जनता के लिए ही बने हैं? यह सवाल इस हल्ला बोल आंदोलन द्वारा खड़े हुए हैं।
महाराष्ट्र प्रदेश युवक कांग्रेस द्वारा बढ़ती महंगाई, जासूसी प्रकरण, भ्रष्टाचार के खिलाफ संविधान चौक पर केंद्र सरकार के खिलाफ आंदोलन किया। लेकिन ये आंदोलन करते दरमियान कांग्रेसी नेता यह भूल गए कि राज्य और शहर में कोरोना महामारी के चलते राज्य सरकार द्वारा राजनीतिक, धार्मिक और सांस्कृतिक ऐसे सभी सार्वजनिक आयोजनों पर पाबंदी लगाई गई है। लेकिन महाविकास अघाड़ी में सत्ता में कांग्रेस पक्ष होने के बावजूद भी सत्ता पक्ष के मंत्री यह भूल बैठे और हल्ला बोल आंदोलन के दौरान राज्य के जिम्मेदार पद पर मंत्री होते हुए भी दुग्ध व पशु संवर्धन मंत्री, कांग्रेस के जिला ग्रामीण अध्यक्ष राजेंद्र मयक ऐसे जिम्मेदार कांग्रेसी नेताओं ने मंच पर स्वागत भी स्वीकारा और जनता और कार्यकर्ताओं को संबोधित भी किया है। अब यही जिम्मेदार लोग कोविड नियमों को ताक पर रखकर ऐसी सभाओं में उपस्थिति लगाएंगे तो आम जनता से क्या उम्मीद करें। इस हल्ला बोल आंदोलन में कई कार्यकर्ता बिना मास्क देखे गए। सोशल डिस्टेंसिंग का तो कहीं भी नामो निशान नहीं था। यह हल्ला बोल आंदोलन देखकर यह कहना गलत नहीं होगा कि कानून सिर्फ आम जनता के लिए ही बने हैं। नियमों का उल्लंघन होने पर आम जनता पर कार्रवाई होती है। क्या अब इन नेताओं पर कोई कार्रवाई होगी या नहीं, यह बड़ा सवाल खड़ा होता है। कैमरा पर्सन माइकल के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.